यह सुंदर दिखाई देने वाला पक्षी येलो फुटेड ग्रीन पिजन है। हिंदी में उसे बोलते हैं हरियाल और गुजराती में भी उसे हरियल ऐसा बोलते हैं। फ्रेंड्स, कहा जाता है कि यह पक्षी ज़मीन पर कभी नहीं बैठता। हालांकि वह पक्षी पेड़ों पर ऊंचे रहना ही पसंद करता है और पेड़ों के फल फूल खाता रहता है, इसलिए वह ज़मीन पे कम दिखाई देता है। फ्रेंड्स, हरियाल bird महाराष्ट्र का राज्य पक्षी है। फ्रेंड्स, यह पक्षी है रेड वॉटेड लैपिंग। इसे हिंदी में टिटिब, टिटिहरी ऐसा भी बोलते हैं। गुजराती में उसे टिंटोड़ी ऐसा बोलते हैं। फ्रेंड्स, यह पक्षी जमीन पर रहने वाला पक्षी है। वह अपना घोंसला भी जमीन पर ही बनाता है। पुराने ज़माने में यह पक्षी के अंडे देखकर बारिश का अनुमान किया जाता था कि इस सीजन में कितनी बारिश आएगी। मतलब अगर वो ऊंचे स्थान पर अपने अंडे रखता है तो ज़्यादा बारिश आएगी ऐसा माना जाता था, और नीचे स्थान पे अगर अंडा देता था तो कम बारिश आएगी ऐसा माना जाता था। फ्रेंड्स, खतरा महसूस होते ही यह पक्षी जमीन पर दुबक जाता है। फ्रेंड्स, यह पक्षी बहुत ही होशियार पक्षी है। फ्रेंड्स, अगर इंसान या कोई प्राणी अनजाने में उसके घोंसले की तरफ आगे बढ़ता है तो वो पक्षी क्या करता है कि वह और दूसरी जगह जाकर वो वहां से बोलने लगता है ताकि हम और दिशा में जाए और उसका घोंसला न देख पाए। यह छोटे से परिंदे का नाम है वीवर bird. हिंदी में उसे बया बोलते हैं और गुजराती में उसे सुगरी कहा जाता है। वह नेचुरली आर्किटेक्ट है। वह तिनकों को चुनकर लटकता हुआ सुंदर घोंसला बनाता है। अपने अंडे और अपने बच्चों को बचाने के लिए, परभक्षियों से सुरक्षा के लिए वह ऐसा घोंसला बनाता है। यह पक्षी है किंगफिशर। किंगफिशर को हिंदी में रामचिरैया और गुजराती में कलकलियो कहा जाता है। किंगफिशर की चांच लंबी चाकू जैसी नुकीली होती है। यह पक्षी पश्चिम बंगाल का राज्य पक्षी है। किंगफिशर bird मछली को पकड़ने में एक्सपर्ट है। यह पक्षी पानी के ऊपर उड़ता रहता है और जैसे ही पानी में मछली दिखे वो झपट कर गिरता है और पानी में से मछली को पकड़कर ले जाता है। इस पक्षी का नाम है वुडपेकर। हिंदी में उसे कठफोड़वा कहते हैं और गुजराती में लक्कड़खोद ऐसा कहते हैं। यह पक्षी अपनी चांच का उपयोग हथौड़े की तरह करता है।
और पेड़ के लकड़े पर एक ही जगह बार बार चांच मारकर वह सुराख बनाता है। पेड़ के छिलके फाड़कर उसमें से कीड़े खाता रहता है और जब वह पेड़ पर ऐसे चांच मारता है तो उसकी आवाज़ दूर दूर तक जाती है। यह पक्षी एक सेकंड में लकड़े पर 20 बार चांच मार सकता है। यह सुंदर दिखाई देने वाला पक्षी है फ्लेमिंगो। इसे हिंदी में राजहंस या मराल भी कहते हैं। गुजराती में इसे सुरखाब कहा जाता है। फ्रेंड्स, इस पक्षी के पैर इतने बड़े हैं कि वह पैर इसके शरीर से भी अधिक लंबे हैं। यह पक्षी बहामस देश का राष्ट्रीय पक्षी है। फ्रेंड्स, इस पक्षी की पंख नीचे से काली है, जो कि वह उड़ता है तभी हमें दिखाई देती है। इस पक्षी का जो पिंक कलर है वह नेचुरली नहीं है, बट उनकी खानपान की वजह से यह कलर हुआ है। सुरखाब यानी कि फ्लेमिंगो गुजरात राज्य का राज्य पक्षी है। इसका नाम है स्पैरो, जिसे हम घरेलू गौरैया ऐसा बोलते हैं। गुजराती में इसे चकली बोलते हैं। फ्रेंड्स, दुनिया में सबसे बड़ी आबादी गौरैया की है। गौरैया बिहार और दिल्ली का राज्य पक्षी है। फ्रेंड्स, यह स्पैरो और उनके जैसे और भी पक्षी है जो चलते समय दोनों पैर साथ रखकर कूदका लगाकर चलते हैं। यह bird है डोमेस्टिक पिजन। हिंदी और गुजराती दोनों भाषा में उसे कबूतर बोलते हैं। फ्रेंड्स, कबूतर पूरी दुनिया में पाए जाते हैं। कबूतर दिशा पकड़ने में होशियार है। पुराने ज़माने में कम्युनिकेशन के लिए, मतलब एक जगह से दूसरी जगह संदेशा व्यवहार में कबूतर का उपयोग किया जाता था। हरा कबूतर तमिलनाडु राज्य का राज्य पक्षी है और हरा शाही कबूतर त्रिपुरा राज्य का राज्य पक्षी है।
सफ़ेद कबूतर शांति का दूत माना जाता है।
यह कुरूप दिखने वाला पक्षी है वल्चर। हिंदी में उसे गिद्ध और गुजराती में गिद्ध बोलते हैं। गिद्ध पक्षी मांसाहारी पक्षी है। यह पक्षी ऊंची उड़ान भर सकता है। गिद्ध पक्षी की दृष्टि और गंध क्षमता तेज होती है। फ्रेंड्स, यह पक्षी का खुराक मरे हुए प्राणियों का मांस है, इसलिए वह सफाई कामदार भी कहा जाता है। पारिस्थितिक तंत्र में बहुत बड़ा योगदान इस पक्षी का है। यह ब्यूटीफुल bird है तोता, जिसे इंग्लिश में पैरोट और गुजराती में पोपट बोलते हैं। यह पक्षी बुद्धिमान पक्षियों में से एक है। वे मनुष्य की ध्वनि की नकल भी कर सकता है। यह पक्षी अकेला ऐसा है कि अपने भोजन को अपने पैरों से पकड़कर मुंह तक ले जाता है। इस पक्षी का नाम है एमू। हिंदी में इसे एमू और गुजराती में ईमू बोलते हैं। यह पक्षी विशाल और फुर्तीला होता है। एमू bird पक्षियों में दूसरे नंबर का बड़ा पक्षी है। एमू है तो पक्षी, लेकिन उड़ नहीं सकता है।
यह पक्षी ऑस्ट्रेलिया देश का नेशनल bird है। यह सुंदर दिखाई देने वाला पक्षी है पेंगुइन। हिंदी में इसे पेंगुइन और गुजराती में पेंगुइन बोलते हैं। यह पक्षी पानी में गहराई तक तैर लेता है। यह पक्षी बर्फीले इलाकों में पाए जाते हैं। पेंगुइन bird खारा पानी भी पी सकते हैं। इस पक्षी को तो हम जानते ही है, यह है क्रो। हिंदी में उसे कौवा और गुजराती में कागड़ो ऐसा बोलते हैं। कौवे bird को सफाई कर्मी भी कहा जाता है। कौवा bird चतुर और होशियार पक्षी होता है। पुराने ज़माने में घर पे या घर पे आसपास कौवा बोलता था तो कोई मेहमान आने वाला है ऐसा समझा जाता था। इस पक्षी का नाम है आउल। हिंदी में उसे उल्लू और गुजराती में गुवड़ बोलते हैं। भारत में उल्लू की सबसे ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती है। उल्लू bird अपनी गर्दन को 270 डिग्री तक घुमा सकता है। यह निशाचर पक्षी है। उल्लू एकमात्र पक्षी है जो नीले रंग को देख सकता है। इस पक्षी का नाम है बस्टर्ड। हिंदी में उसे सोन चिड़ैया और गुजराती में गोराड़ बोलते हैं। सोन चिड़ैया राजस्थान का राज्य पक्षी है। यह पक्षी विलुप्त होने की कगार पे है। अधिकतर बस्टर्ड बिजली के तारों से मर जाते हैं। हमारे देश के नेशनल bird की जब पसंदगी होने वाली थी तब इस bird का भी इसमें नाम था। इस bird का नाम है कुकू। गुजराती और हिंदी दोनों में उसे कोयल बोलते हैं। कोयल की आवाज़ बहुत ही मधुर होती है। यह पक्षी कभी घोंसला नहीं बनाता, लेकिन दूसरे के घोंसले में अपने अंडे रख देता है। कोयल bird अधिकतर पेड़ पर ऊंचे ही रहती है। यह पक्षी झारखंड और पांडिचेरी का राज्य पक्षी है। यह पक्षी है हॉर्नबिल। हिंदी में उसे धनेश पक्षी, गुजराती में इसे भूखरो बोलते हैं। यह पक्षी की चांच नीचे मुड़ी हुई होती है और इस पक्षी के चांच पर जो सींग जैसा दिखता है उसके कारण ही उसका नाम हॉर्नबिल रखा गया है। इस पक्षी की संख्या दिन भर दिन कम हो रही है। हॉर्नबिल केरल और अरुणाचल प्रदेश का राज्य पक्षी है। यह पक्षी है ईगल bird. उसे बाज या गरुड़ भी कहते हैं। बाज शिकारी पक्षी है। इस पक्षी की चांच बहुत शक्तिशाली होती है। यह पक्षी आकाश में ऊंचे और तेजी से उड़ सकता है। बाज पक्षी पाँच किमी तक अपना शिकार को देख लेता है। पुराणों में विष्णु का वाहन भी इस पक्षी को कहा गया है। वन बाज पंजाब का राज्य पक्षी है। ईगल bird अमेरिका का राष्ट्रीय प्रतीक है। यह पक्षी है हुपू।
हिंदी में उसे हुदहुद और गुजराती में हुड़हुड़ बोलते हैं। इस पक्षी के सिर पर ताज होता है, मतलब कि कलगी होती है। हुपू bird इजराइल का राष्ट्रीय पक्षी है। यह पक्षी सुबह सुबह मिट्टी में सन बाथिंग करते हुए भी देख सकते हैं। ऑस्ट्रिच हिंदी में शुतुरमुर्ग और गुजराती में शाहमृग बोलते हैं। यह पक्षी दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है। यह पक्षी उड़ नहीं पाता है। शुतुरमुर्ग bird की आयु सत्तर साल होती है। यह छोटा सा पक्षी है सनबर्ड। हिंदी में उसे सूर्य पक्षी, शकरखोरा या फूलचुकी भी कहते हैं। गुजराती में उसे फूलसुंगड़ी या शक्करखोरो कहते हैं। यह पक्षी भारत में पाए जाने वाला हमिंग bird है। इस पक्षी की चांच लंबी और आगे से मुड़ी हुई होती है। इस तरह की चांच फूलों फलों का रस चूसने में काम आती है। इस पक्षी को 10-15 मिनट बाद यानी कि बार बार भोजन करना पड़ता है। यह पक्षी एकमेव पक्षी है जो हवा में स्थिर रहकर भी उड़ सकता है। इस पक्षी को हम जानते हैं, यह है स्वान। हिंदी और गुजराती दोनों भाषा में हंस बोलते हैं। यह पक्षी ज्यादातर समय पानी में रहते हैं। इस पक्षी का स्वभाव शांत रहता है। यह पक्षी तैरते हुए भी सो सकता है। यह छोटा सा पक्षी है बीटर। हिंदी में उसे पतेना, गुजराती में पतरंगो कहते हैं। यह पक्षी मक्खियों को खा जाता है, इसलिए उसका नाम भी बीटर है। यह पक्षी छोटा सा रंगीन और खूबसूरत पक्षी है। हम अगर कहीं जाते हैं तो हमने देखा होगा कि रास्ते के बगल में जो बिजली के तार होते हैं, अधिकतर वो तारों पर बैठे हुए हमें दिखाई देते हैं। इस पक्षी का नाम है डक। हिंदी में बत्तख और गुजराती में बतख बोलते हैं। इस पक्षी की आंखों पर तीन पलकें होती है। विश्व प्रसिद्ध कार्टून कैरेक्टर डोनाल्ड डक एक बतख ही है। इस पक्षी का नाम है तीतर। हिंदी में तीतर और गुजराती में तेतर बोलते हैं। इस पक्षी की उड़ान छोटी और कम होती है। इस पक्षी का रंग ऐसा है कि घास के मैदान में देख पाना मुश्किल है। काला तीतर हरियाणा राज्य का राज्य पक्षी है और धारीदार पूंछ वाला तीतर मणिपुर मिजोरम का राज्य पक्षी है। अक्सर गांव के नज़दीक जो जंगल होते हैं वहां पर वो जोर जोर से बोलते हैं और हमें सुनाई देता है। यह पक्षी है पॉन्ड हेरॉन। हिंदी में तालाब बगुला, गुजराती में बगला ऐसा बोलते हैं। यह पक्षी लंबे समय तक पानी में खड़ा रह सकता है। यह पक्षी अधिकतर मछली का शिकार करता है। इसका रंग मटमैला रंग का होता है। यह पक्षी है क्वेल। हिंदी में उसे बटेर, गुजराती में लावरी बोलते हैं। यह पक्षी करीब 20 पक्षियों के झुंड में रहते हैं। बटेर पक्षी की इम्यूनिटी इतनी होती है कि उसे टीका लगाने की आवश्यकता नहीं होती है।
यह है टेलर bird. हिंदी में उसे दर्जी पक्षी, गुजराती में दर्जीडो कहते हैं। यह पक्षी पेड़ों के पत्तों को सी कर अपना घोंसला बनाता है, इसलिए इसका नाम टेलर bird रखा गया है। यह पक्षी झुंड में नहीं दिखाई देता है, मतलब यह पक्षी अकेला रहना पसंद करता है। यह खूबसूरत पक्षी है पीकॉक। हिंदी और गुजराती में उसे मोर बोलते हैं। मोर हमारे भारत देश का राष्ट्रीय पक्षी है। यह पक्षी पूरे भारत में पाए जाते हैं। मोर को पक्षियों का राजा भी कहते हैं। इस पक्षी का वैज्ञानिक नाम पावो क्रिस्टेस है। भगवान श्री कृष्ण के सर पर मोर का पंख लगा होता है। यह पक्षी है डव। हिंदी में उसे कपोतक और गुजराती में इसे होलो बोलते हैं। यह पक्षी कबूतर का निकट संबंधी है। इंग्लिश में उसे यूरेशियस कॉलर डव ऐसा बोलते हैं। यह पक्षी है जंगल बाबलर। हिंदी में उसे सात बहन या सात भाई नाम से बुलाया जाता है। गुजराती में इसे लेलू या वन ललेडी भी बोलते हैं। यह पक्षी सबसे बड़ा बातूनी पक्षी है। यह पक्षी समूह में जोर जोर से बातें करते रहते हैं। यह पक्षी है रॉबिन। हिंदी में उसे रॉबिन, गुजराती में इसे देवचकली कहते हैं। यह पक्षी खूबसूरत और आकर्षक है। यह पक्षी ब्रिटेन का राष्ट्रीय पक्षी है। भारत में पाए जाने वाला रॉबिन यानी कि देवचकली दिखावे में साधारण है। यह पक्षी है मैना। हिंदी में उसे मैना, गुजराती में उसे काबर बोलते हैं। भारत में गुलाबी मैना, पहाड़ी मैना, पवई मैना, भारतीय मैना इस तरह की तरह तरह की होती है। हिल मैना छत्तीसगढ़ मेघालय का राज्य पक्षी है। यह पक्षी है बुलबुल। हिंदी में उसे बुलबुल और गुजराती में भी उसे बुलबुल कहते हैं। यह पक्षी मधुर स्वर में गा सकता है। इस पक्षी के पूंछ के नीचे का हिस्सा रेड कलर का या येलो कलर का होता है। इस पक्षी को हम पिंजरे में नहीं रख सकते क्योंकि यह पक्षी डर से ही मर जाता है। काली कलगी वाला बुलबुल गोवा का राज्य पक्षी है। इस पक्षी का नाम है लिटिल कॉर्मोरेंट। हिंदी में उसे जलकाग और गुजराती में नानो काजियो ऐसा बोलते हैं। हिंदी में उसे पनकौवा भी बोलते हैं। यह पक्षी मछलीखोर है, यानी कि मछली का शिकार करता है। यह पक्षी ज़्यादातर पानी में रहता है। यह पक्षी तालाब या सरोवर के पास अगर कोई ठूंठ है तो उस पर हमें दिखाई देता है और वहां बैठकर वह पक्षी अपने पंख सुखाते रहते हैं। इस पक्षी का नाम है ब्लैक ड्रैंगो। गुजराती में इसे कालियो कोशी कहते हैं। यह पक्षी ब्लैक रंग का होता है। उसकी पूंछ दो भागों में बंट जाती है। यह पक्षी किसी जीव जंतु को उड़ते हुए ही हवा में से ही पकड़ लेता है। इस पक्षी का नाम है कॉक, यानी कि रूस्टर। हिंदी में उसे मुर्गा और गुजराती में कुकड़ो बोलते हैं। इस पक्षी के सिर पर कलगी होती है। पुराने समय में इस पक्षी की आवाज़ सुनकर लोग सुबह उठते थे। यह पक्षी कम उड़ पाते हैं, लेकिन दौड़ने में तेज है।
इस पक्षी का नाम है काइट। हिंदी में उसे चील और गुजराती में समड़ी बोलते हैं। यह बेहद आक्रामक चिड़िया है। यह पक्षी ऊंचे आकाश में चक्रावे लेती गोल गोल घूमती हुई अपने शिकार को खोजती रहती है। यह पक्षी ऊंचे चट्टानों पर अपना घोंसला बनाता है। यह पक्षी है क्रेन। हिंदी और गुजराती में सारस बोलते हैं। भारत में सबसे ज़्यादा साइबेरियन सारस पाए जाते हैं, क्योंकि यह पक्षी साइबेरिया से आते हैं। यह पक्षी उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी है। यह पक्षी अपने साथी के वियोग में खाना पीना छोड़कर खुद भी मर जाता है। सारस पक्षी आसमान में चालीस हजार फीट ऊपर तक उड़ सकते हैं। ब्लैक नेकेड क्रेन जो जम्मू कश्मीर का राज्य पक्षी है।